Delhi नगर निगम चुनावी बिगुल लगभग बज चुका है। ऐसे में बात करें पार्षदों की, जो वर्तमान सिटिंग पार्षद हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। हमारे बीच में Kusum Tomar जी हैं, जो कि बाबरपुर से निगम पार्षद रहीं। विभाजन भी हो गया है, सीटों का बहुत उल्टा पुल्टा एरिया काटा गया है। मैडम, क्या कहना चाहेंगे, चुनावी बिगुल बज चुका है, क्या कहना है आपको?
देखिए, मैं सभी को बहुत बहुत शुभकामना देना चाहती हूँ। जो भी चुनाव लड़ना चाहता है चुनाव लड़े, सबको हक है, ये लोकतंत्र है हमारे देश में। बाकी जिसका टिकट हो जाए फिर उसके साथ संगठन को लगना चाहिए। एमसीडी के चुनाव का आज साथ आचार संहिता लग जाएगी और ये भी लगभग तय है, लगभग अगर मैं ये कहती हूँ कि हंड्रेड परसेंट तय है कि चौथी बार भी भाजपा ही एमसीडी में आ रही है, क्योंकि जिस तरह जितना काम हम लोगों ने विपरीत परिस्थितियों में हम लोगों ने किया है, चाहे वो हाउस, अभी जो हाउस टैक्स का भी आपके सामने आया है, अभी हम लोगों ने जो हमारे कच्चे कर्मचारी थे उनको भी पक्का किया है और गरीबों को मकान दिए हैं।
जी जी। जी। जी।
उसके अलावा बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हमने एमसीडी में करे हैं और जिनको लेकर के हम लोग क्षेत्र में लोगों के बीच में आएंगे, लोगों को बताएंगे और चौथी बार एमसीडी में भाजपा की सरकार बनेगी।
मैडम, दो सौ बहत्तर वार्ड की जगह अब ढाई सौ वार्ड हो गए हैं, विभाजन हुआ है। खासतौर से आपका जो वार्ड था बाबरपुर, उसको तो ख़त्म ही कर
देखिए, जब शीला दीक्षित ने बड़े आनन फानन में तीन एमसीडी एक कर दी, उन्होंने ये नहीं देखा कि इनके अंदर क्या समानता है क्या असमानता रहेगी। तीनों एमसीडी अलग अलग थी, किसी में फंड कम, किसी में ज़्यादा, किसी में कुछ, तो वो कहीं हमारे कर्मचारियों को सैलरी नहीं मिली थी। सबसे बड़ी बात यह है कि केंद्र सरकार ने जब हमारे सांसद प्रवेश शर्मा जी रहे और हमारे विधूड़ी जी रहे हों और हमारे मनोज तिवारी जी, इन्होंने तीनों ने जब आवाज़ उठाई तो एमसीडी को एक किया गया।
जी।
एमसीडी को एक करने के बहुत सारे फ़ायदा हैं। एक तो ये कि जो जगह जगह एक, एक कमिश्नर होगा, पहले हमारी जो जो समिति आती ज़्यादा थी वो कम हो जाएंगी, मतलब खर्चे भी कम होंगे।
जी जी जी। जो खर्चे बढ़े हुए थे वो कम है। जी।
प्लस ये कि सबको बराबर मिलेगा, हर पार्षद को बराबर मिलेगा, हर क्षेत्र को बराबर फंड मिलेगा।
जी। फंड मिलेगा।
उसमें ये नहीं है कि जी उधर का south MCD, north MCD, Edmc, ऐसा नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं इतना हम लोगों ने कार्य किया है तो उसके बल पर हम लोग आगे जाएंगे। और रही परिसीमन की बात, तो ये तो चलता रहता है, ये तो पार्ट ऑफ राजनीति है या पार्ट ऑफ चुनाव कह सकते हैं कि पिछली बार ये गोरखपार्क हमारा जनता कॉलोनी से बाबापुर में आया था, अब अब गोरखपार्क वार्ड बन गया है।
जी।
और जो लोग काम करते हैं, जिन लोगों का एक समाज में नाम है, एक क्षेत्र में एक जाना पहचाना चेहरा है, उसके लिए कोई भी कहीं से भी सीमा हो जाए कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है।
लेकिन मैडम, बाबरपुर वार्ड में तो आपने तन मन धन से बिल्कुल एक तरीके से परिवार की तरह से आप लेकर के चले और आज
देखिए, मैंने बाबरपुर वार्ड की पार्षद में ज़रूर रही हूँ, लेकिन मैंने हमेशा पूरे ज़िले में जहाँ से भी जो आया मैंने सबका काम किया है।
जी।
मेरा चेहरा जनता के लिए अनजान नहीं है, मेरा चेहरा बहुत ही जाना पहचाना है। मुझे पिछले पैंतालीस वर्षों में मैं Delhi में यहाँ रही हूँ, यहीं बाबरपुर के स्कूल में पढ़ी हूँ, यहीं पे विवेकानंद कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन किया है और सत्ताईस वर्षों से लगातार मैं यहाँ गोरखपार्क में रह रही हूँ। तो मेरे, मुझे नहीं लगता कि मेरा, मेरा चेहरा कोई ऐसा है कि जो नहीं पहचानता है, क्योंकि जब मैं निकलती हूँ और जब लोग नमस्ते करते हैं तो उसी से हमें आइडिया लग जाता है कि समाज में हमारा क्या स्थान है।
अब तैयारी गोरखपार्क वार्ड।
बिल्कुल महिला सीट है और गोरखपार्क सीट से मैं चुनाव लड़ूंगी।
पार्टी की तरफ से भी एक सूत्रों से एक वाय-, वीडियो वायरल हुआ, वो कहाँ तक सही है कि पार्ष-, वर्तमान पार्षदों को टिकट नहीं?
नहीं, पार्टी की तरफ से कुछ नहीं हुआ है, पार्टी की तरफ से कोई ऐसा वीडियो वायरल नहीं हुआ है।
जी,
और जब तक चुनाव नहीं होते इस तरीके के आंकलन लोग लगाते ही हैं, मीडिया वाले सब लोग। ऐसा पार्टी की तरफ से कोई आदेश नहीं है कि पुराने पार्षद नहीं लड़ेंगे। पार्टी का जो भी आदेश होगा उसको हम मानेंगे। ऐसा नहीं है कि पार्टी के अलग हम जाएंगे, पार्टी का जो भी आदेश हम माने होगा मानेंगे, लेकिन ऐसा कोई पार्टी का हमें आदेश नहीं आया कि पुराने पार्षदों को टिकट नहीं दिया जाएगा।
मतलब दिया जाएगा,
बिल्कुल दिया जाएगा और हम लोग तैयारी में लगे हुए हैं।
मैडम वह आप महिला जिला अध्यक्ष भी हैं, अब बात कर लेते हैं महिलाओं कार्यकर्ता को टिकट मिलेगा या कार्यकर्ता जो जेंट्स है उनकी बीवियों को टिकट मिलेगा?
देखिए, इस विषय पे बहुत सारी बातें हमारी पार्टी के साथ हुई हैं कि प्रायोरिटी तो कार्यकर्ता की ही है कि जहाँ पे हमारी जो कार्यकर्ता है उनको टिकट मिलना चाहिए, लेकिन कई बार ऐसी परिस्थिति हमारी आ जाती है कि वहाँ पर जातीय समीकरण समझ सकते हो या कुछ वोट बैंक का इस तरीके से समझ सकते हो, तो कई बार और मंडल अध्यक्ष जो होते हैं उनका एक अनुभव होता है वार्ड का, तो कई बार उनको भी लड़ाना पार्टी की मजबूर हो जाती है।
जी जी जी।
लेकिन ऐसा नहीं है, सबको मिली जुली और कार्यकर्ता तो प्रायोरिटी पर रहेंगे ही।
लेकिन महिला कार्यकर्ताओं का ये कहना कि फिर हमसे क्यों दरी बिछवाई गई, क्यों हमसे झंडे उठवाए गए, क्यों हमें मीटिंगों में ले लेकर के जाया गया, जब देना ही ज...
देखिए, मैं आपके, मैं उन बहनों से कहना चाहती हूँ, आपके चैनल के माध्यम से उन सभी बहनों से मैं कहना चाहती हूँ कि कर्म के साथ भाग्य भी जुड़ा होता है हमारा कहीं ना कहीं। अगर आपके भाग्य में राजयोग लिखा है तो आपको आपका टिकट कोई नहीं काट सकता है, आपको हंड्रेड परसेंट टिकट मिलेगा। लेकिन ये छोटा मन करके काम ना करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कार्यकर्ता हैं जिन्होंने, जिनका जीवन बीत गया, उनको टिकट नहीं मिला है। हम लोग पार्टी की विचारधारा से जुड़े हुए हैं, संगठन के काम से जुड़े हुए हैं। हम लोग कहीं ना कहीं हम लोग देश के लिए काम कर रहे हैं। हम किसी व्यक्ति विशेष के लिए दरी नहीं बिछा रहे हैं, हम किसी व्यक्ति विशेष के लिए झंडा उठा के नहीं घूम रहे हैं, हम संगठन के लिए झंडा उठा रहे हैं, हम संगठन के लिए दरी बिछा रहे हैं, क्योंकि हमारी जो पहचान है वह भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में है।
लेकिन मैडम ले, लेकिन महिला कार्यकर्ताओं की एक छोटी आस होती है निगम का चुनाव, जब वही क्या नाम है में उनका टिकट काट दिया जाएगा और फिर
देखिए, महिला मोर्चा की अध्यक्ष होने के नाते मुझसे जो मेरे पार्टी ने मुझसे बोला है, मैंने अपनी महिला कार्यकर्ताओं के नाम दसों सीटों से भेजे हैं और ये बाकी उनका भाग्य है कि वो क्या वहाँ पे निर्णय होगा।
जी।
लेकिन मैं फिर आपसे कहना चाहती हूँ, मैं उन सभी बहनों से कहना चाहती हूँ जो हमारी मेरी महिला मोर्चे की जो कार्यकर्ता हैं बहनें, मैं सभी के लिए प्रयासरत हूँ कि सभी बहनें जहाँ पे डिजर्विंग हैं, जहाँ पे सीट बहनों के निकाल सकती हैं। देखिए, एक कार्यकर्ता होना और एक सीट को जिता के देना, दोनों में बड़ा अंतर होता है, ठीक है ना।
जी।
अब हम अपनी कैपेसिटी भी देखें कि हमारी कैपेसिटी कितनी है, तो इस बात को लेकर आप बहनें परेशान ना हो।
जी।
कोई भी लड़ेगा अपना ही लड़ेगा, कोई बाहर का नहीं लड़ेगा, आप लोगों के बीच में से ही लड़ेगा। और मेरी पूरी कोशिश है कि महिला मोर्चा में ज़्यादा से ज़्यादा बहनों को टिकट मिले।
कुसुम जी, आज देव उठान एकादशी भी है, गुरु पर्व भी आ रहा है, गंगा स्नान भी आ रहा है, क्या शुभकामनाएं?
जी जी, मैं अपने सभी देशवासियों को, अपने क्षेत्रवासियों को गुरु पर्व और गंगा स्नान की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ, क्योंकि ये जो पर्व हमारा जो कार्तिक मास है, बारह मास में से कार्तिक मास हमारा बड़ा ही पुण्य का होता है। इसमें बहनें सुबह कार्तिक नहाती हैं, सुबह चांद तारों की छाँव में सर्दी ठंडे पानी से नहाती हैं, मंदिरों में जाती हैं, पूजा करती हैं। यूँ तो हमारा जो देश है वो कहीं ना कहीं जितने भी हमारे त्यौहार हैं उनमें कहीं ना कहीं वैज्ञानिक कारण छुपे हुए हैं। तो ऐसे ही हमारा ये कार्तिक मास भी है, तो मैं सबको बहुत बहुत शुभकामना देना चाहती हूँ।
तो ये थी हमारे बीच में कुसुम तोमर जी, जो कि जिला अध्यक्ष हैं महिला मोर्चा की, जिला नवीन शाहदरा की, साथ में बाबरपुर से पार्षद भी रही हैं। ये दो तीन सवाल मेन थे, उसका इन्होंने खुलासा कर दिया कि पार्षदों को भी टिकट मिलेगा वर्तमान। वहीं कार्यकर्ताओं की बात करें, महिला कार्यकर्ता, उनके लिए भी ये प्रयासरत हैं। समय ही बताएगा टिकट किसको मिलना है और किसका उड़ेगा। फिलहाल Delhi की अगर हम बात करें तो चौथी बार भारतीय जनता पार्टी हवा बनी हुई है कि भाजपा आ रही है। आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि हम ही आएंगे, समय बताएगा। कैमरामैन पवन शर्मा के साथ राहुल शर्मा, Bharat Tv के लिए।